नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पंकज और आप देख रहे हो Technicalhanu, जिसमें आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा Play Store id कैसे बनाते हैं। Play Store id और google id दोनों एक ही होते हैं, उनका बनाने का तरीका अलग-अलग हो सकता है और इसमें वो तरीका आपको बताऊंगा जिससे कि आप Play Store id बहुत आसान तरीके से, उससे भी आसान यानी जो क्रोम ब्राउज़र है उसके पहले उस आपको पहले जो वीडियो बना बताया था दोस्तों, तो इसमें मैंने क्रोम ब्राउज़र में आपको google id कैसे बनाते वो बताया था। अभी आपको सीधा प्ले स्टोर में ही आपको जो प्ले स्टोर एप्लीकेशन है उसी में आपको जो Play Store id वो कैसे बनाते हैं उसके बारे में आपको इसमें बताऊंगा। तो आप जब भी एक एंड्रॉयड mobile परचेज़ करते हो तो सबसे पहला काम आपका क्या होता है कि आप उसमें व्हाट्सअप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और टिकटॉक जो भी एप्लीकेशन है उनको डाउनलोड करना पड़ता है। तो उनको डाउनलोड कैसे करते हैं? उनको डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले आपको Play Store id की ज़रूरत पड़ती है। आप जैसे ही Play Store id को उसमें इंस्टॉल करते हैं, उसमें ऐड करते हैं, उसके बाद ही आपका प्ले स्टोर जो स्टोर है, प्ले, प्ले स्टोर जो एप्लीकेशन है उसमें से आप एप्लीकेशन डाउनलोड करने का जो तरीका है वो काम करेगा। तो इस वीडियो में आपको Play Store id कैसे बनाते हैं उसमें बताऊंगा दोस्तों। दोस्तों ये वीडियो आप पूरा देखोगे तो ही आपको इसमें समझ में आएगा, इसलिए इस वीडियो को आप पूरा देखिए और इसको समझें और आसान और उससे भी आसान आप इसको आप अपने mobile में ऐड कर सकते हो, जिससे कि आपका mobile में जो एप्लीकेशन डाउनलोड है वो फटाफट हो सके। तो ये वीडियो को मैं शुरू करता हूँ अभी, तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को।
SUBSCRIBE KARE Technicalhanu चैनल को, bell icon को दबाएं सबसे पहले वीडियो देखने के लिए।
तो इसके लिए मैं आपको वीडियो को शुरू करता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ जो ऐप्स हैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पे आपको जो प्ले स्टोर का ऑप्शन दिख रहा है दोस्तों, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। ये प्ले स्टोर का ऑप्शन, तो यहाँ पे मैंने इसको क्लिक किया। क्लिक करने के बाद ये ओपन हो जाता है दोस्तों, आप देख सकते हो। यहाँ पे मुझे ऐड अनदर अकाउंट, यानी पहले मेरे, मेरे जिस mobile आपको दिख रहा है इसमें पहले अकाउंट्स बने हुए हैं, तो मुझे अलग से अकाउंट बनाना है जो google id यानी जो Play Store id मुझे बनानी है, तो इसमें बनाऊंगा। तो ऐड अदर अकाउंट में यहाँ पे मुझे क्लिक करना है, तो इसको मैंने क्लिक किया। इसको क्लिक करते ही आपको ऑप्शन इसमें जो प्रोसेसिंग होगी, चेकिंग इन्फो, और ये आपके सामने स्क्रीन ओपन हो चुकी है। तो यहाँ पे मुझे सबसे नीचे जो ऑप्शन आपको दिख रहा है इन दोनों ऑप्शन को छोड़ देना है। यहाँ पे सबसे नीचे जो ऑप्शन है इसको मुझे सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे फॉर my self पे क्लिक करना है, खुद के लिए बनाना है। For to manage your business, my business, तो यहाँ पे क्लिक नहीं करना है, आपको खुद के लिए बनाना है, तो यहाँ पे my self, तो इसको क्लिक किया। तो इसको क्लिक करते हैं ऑटोमेटिक नेक्स्ट में चला जाएगा और यहाँ पे आपको फर्स्ट नेम लास्ट नेम पूछा जाएगा, तो यहाँ पे आप टाइप कर दो फर्स्ट नेम लास्ट नेम। तो मैंने फर्स्ट नेम और लास्ट नेम टाइप करता हूँ और यहाँ पे मैं नेक्स्ट बटन उस पर क्लिक करता हूँ। तो जैसे यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे मुझे बेसिक इन्फॉर्मेशन यानी enter your birthday and gender, यहाँ पे आपको जन्म डेट डालनी है और आपका जेंडर क्या लिंक है वो यहाँ पे डालना है। तो यहाँ पे मैं डेट ऑफ बर्थ डाल देता हूँ।
तो यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल दी और यहाँ पे मैं सेलेक्ट करता हूँ जेंडर में मेल सेलेक्ट करता हूँ और नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। और यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दे रखे हैं, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। तो यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन में खुद जीमेल ने उसके हिसाब से दो आईडी क्रिएट करके आपको बताया, अगर इनमें से आपको कुछ सेलेक्ट करना है तो आप कर सकते हो और आपके हिसाब से बनाना चाहते हो तो यहाँ नीचे सबसे लास्ट ऑप्शन है क्रिएट योर ऑन जीमेल। तो यहाँ पे यह क्लिक किया तो यहाँ पे मेरे हिसाब से मैं gmail id बनाऊँगा, तो मैं बनाता हूँ। तो ये मैंने gmail id बना दी। तो यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे मैं ज़ीरो कर देता हूँ ताकि gmail id चेंज हो जाए। नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन आएगा क्रिएट योर स्ट्रॉन्ग पासवर्ड। तो यहाँ मैं पासवर्ड पे क्लिक करता हूँ, पासवर्ड यहाँ पे इंटर करता हूँ। तो यहाँ पे पासवर्ड मैं इंटर करता हूँ। तो मैंने फर्स्ट इंटर कर लिया। यहाँ पे कंफर्म करने के लिए वापस एक बार और पासवर्ड इंटर करूँगा। तो यहाँ पे मैंने इंटर दोनों बार कर दिया और यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे मैं क्लिक करता हूँ। तो जैसे मैंने नेक्स्ट बटन पे क्लिक किया तो यहाँ पे रिव्यू और अकाउंट इन्फो, तो यहाँ पे जो आपको दिख रहा है google अकाउंट में इसमें जो प्ले स्टोर अकाउंट बना दिया है तो इसको रिव्यू के लिए नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। तो यहाँ पे मुझे प्राइवेसी एंड टर्म्स यहाँ पे कंडीशन को एग्री करना पड़ेगा। तो यहाँ पे अगर आप चाहो तो इसको पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो, नहीं तो आप यहाँ से एग्री कर सकते हो। तो एग्री कर दिया मैंने और अभी चेकिंग इन्फो बता रहा है और google सर्विस ऑटोमेटिक एक्टिव हो गई। और अब आपके सामने जो Play Store id है वो ओपन हो चुकी है, आप देख सकते हो। अगर इसमें वर्क करें आप यहाँ से देख सकते हो लास्ट जो ऊपर का जो राइट कॉर्नर है यहाँ पे जी लिखा हुआ है, तो यहाँ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आपको ये देखो सबसे ऊपर ये आईडी आपको देखने को मिलेगी इस जगह, तो ये इसमें एक्टिव हो चुकी है। तो अब मैं इसको क्या ये सिंक्रोनाइज हो रहा है कि नहीं हो रहा है इसके लिए मैं चेक करूँगा दोस्तों। तो यहाँ पे बैक पे क्लिक करता हूँ, होम स्क्रीन में जाता हूँ, अब मैं जीमेल पे क्लिक करूँगा और जैसे जीमेल पे क्लिक किया तो यहाँ आपके सामने आप देख सकते हो इस आईडी पे क्लिक किया तो यहाँ पे अकाउंट नॉट सिंक्रोनाइज, तो यहाँ पे सिंक्रोनाइज करना पड़ेगा। अगर यहाँ से नहीं होता है तो सबसे नीचे जो ऑप्शन चेंज सिंक्रोनाइज सेटिंग यहाँ पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे क्लिक तो यहाँ पे क्लिक किया मैंने, तो यहाँ पे ये google से मैसेज आया आपका जो ईमेल आया है, तो यहाँ पे आपका नेम लिखा हुआ है और यहाँ पे आपको बता रहा है कि आपका जो सेटिंग्स है वो google का अकाउंट का कंप्लीट हो चुका है, फिनिश सेटिंग्स हो चुका है। और यहाँ आप इन चीज़ों का यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे google ऐप्स का यूज़ कर सकते हो, प्ले स्टोर का यहाँ इस आईडी से यूज़ कर सकते हो। और अकाउंट के बारे में दूसरी और जानकारी चाहिए इसमें अकाउंट में कुछ सेटिंग्स करनी तो यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हो। और यहाँ पे फाइंड योर आई फाइंड योर फ़ोन, यहाँ से लोकेशन यहाँ पे सेट कर सकते हो। इस अकाउंट्स जो ऑप्शन आपको दिख रहा है ये वाला, जो पहले मैंने वीडियो बनाया था उसमें इस अकाउंट्स के बारे में जानकारी दी थी, वहाँ से पासवर्ड कैसे चेंज करते हो, कौन कौन सी सेटिंग्स हैं, उस प्रकार यहाँ से यहाँ पे जाके आप सेटिंग्स कर सकते हो। तो इस प्रकार आपका ये जो play store id है दोस्तों, ये इसमें बन चुकी है और इसमें बहुत आसान तरीका है दोस्तों। यहाँ से आप प्ले स्टोर में जाऊँगा मैं और प्ले स्टोर में आपको आपको ये आईडी दिख रही है। ये जो आईडी आप देख सकते हो ये पहले ये बनी हुई है दोस्तों, ये ऊपर आपको आईडी बनी हुई दिख सकती है, ये आईडी यहाँ पे बन चुकी है। तो अब आप कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो, कोई भी एप्लीकेशन यहाँ आपसे डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए, जिससे कि लेटेस्ट वीडियो के अपडेट्स आपको देखने को मिलेंगे चैनल पे। दोस्तों वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।